कौकरोच मारने वाली स्प्रे से कौकरोच मर कैसे जाते हैं? चलो जानते हैं, कौकरोच को सबसे ज्यादा स्ट्रॉंग कीडा मकोडा माना जाता है. कौकरोच का अगर गला भी काट दिया जाए तो ये कई हफतों तक जिन्दा रह लेता है. इसलिए जब किसी शहर के उपर परमानू बॉम्ब गिराया जाता है, तो उसमें सभी लोग मारे जाते हैं, लेकिन कौकरोच इस नहीं. लेकिन वहीं पे हिट का स्प्रे भारत के लगभग हर घर के अंदर मिल जाता है. जब ये कौकरोच के माता-पिता बूढे हो जाते हैं, तब उनकी बॉड़ी कुछ पार्ट काम करना बंद कर देते हैं, और उनके लिए खुद खाना ढूंड के लेके आना नामुम्किन हो जाता है. इसलिए उनका एक लौता सहारा बचता है, उनका बेटा जवान कौकरोच. इसलिए वो जवान कौकरोच खाना ढूंड के अपने माता-पिता के लिए लेके आता है और उनके साथ ही खाता है. जब ये कॉक्रोच अपने माता-पिता के लिए खाना ढूंड रहे होते हैं या फिर लेके जा रहे होते हैं तब लोगों की इन पर नजर बढ़ती है और फिर वो उठाते हैं कॉक्रोच स्प्रे जिसमें होते हैं एमपायर और पायरोथ्रोइड जैसे केमिकल पार्ट्स को कंट्रोल करना बंद कर देता है और ये उल्टा लेट कर तडपना शुरू कर देता है और इसकी मौत हो जाती है